बिजली के मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी द्वारा आंदोलन केवल सहानुभूति पाने के लिए किया जा रहा है, जो कि एक धोखाधड़ी है। भाजपा अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए यह बिजली बिल के मुद्दे को आंदोलन कर रही है। महाविकास अघाड़ी के शपथ ग्रहण समारोह के दौरान भाजपा को पालक मंत्री नितिन राउत इन्होंने तीखे बोल सुनाए।
एक तरफ भाजपा सरकार ईंधन की बढ़ती कीमतों, गैस की कीमतों और बढ़ती महंगाई के बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं है। दिल्ली में किसान आंदोलन को नजरअंदाज कर रहे हैं, जिससे सब्जियों और कृषि वस्तुओं की कीमत बढ़ रही है। और भाजपा है कि बिजली सुधार बिल लाने और इसे निजी कंपनी को बेचने का एक हथकंडा अपनाने के लिए आंदोलन कर रही है। यह प्रक्रिया महाराष्ट्र राज्य विद्युत नियामक आयोग द्वारा स्वतंत्र रूप से की जाती है, सरकार द्वारा नहीं। राज्य भर में सार्वजनिक सुनवाई होती है और कानून द्वारा निर्धारित मानदंडों के अनुसार बिजली की दरों को तय करने की प्रक्रिया की जाती है। बिजली दर निर्धारण प्रस्ताव आगामी सरकार से पहले ही एमएसईडीसीएल द्वारा आयोग को प्रस्तुत कर दिया गया था।
तर महावितरण जगणार कशी? एकाहत्तर हजार कोटीची थकबाकी कमी होणार कशी? वीज निर्मिती खरेदी आणि पारेषणचा खर्च महावितरणनी भागवायचा असतो. जसे वीज ग्राहक आमचे गा ग्राहक आहेत तसे आम्हीसुद्धा कोळसा कंपनीचे ग्राहक आहोत वीज निर्मिती कंपनीचे ग्राहक आहोत आम्ही बँकांचे सुद्धा ग्राहक आहोत. त्यामुळं या सर्व प्रश्नांची सोडवणूक करण्याची ताकद ग्राहक राजा म्हणून आपल्याला स्वतःच करावं लागणार आहे आणि ती आपल्या हाती आहे. तुमच्याकडील थकबाकी हा आता महावितरणसाठी जीवनमरणाचा प्रश्न झाला आहे. बिले न भरण्याचा तुमचा निर्णय महावितरणला जगू शकतो काय हे सुद्धा आपण या ठिकाणी तपासून घेतलं पाहिजे. आणि सगळ्यात महत्त्वाचा विषय असा आहे की विजेचा दर ठरविण्याचा अधिकार हा सरकारला नसून महाराष्ट्र राज्य वीज नियामक आयोगाला आहे आणि ती स्वतंत्रपणे प्रक्रिया राबविली जाते.
साथ ही राउत इन्होंने कहा कि महाविकास अघाड़ी सरकार ने कृषि नीति 2020 को लागू किया है और किसानों को बकाया से मुक्त करने के लिए एक क्रांतिकारी योजना बनाई है। इस दौरान पालक मंत्री नितिन राउत इन्होंने विविध मुद्दों को लेकर जानकारी दी। साथ ही कहा कि 18 जनवरी 2021 के अंत में वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए राजस्व घाटा 16,405 करोड़ रुपए था। हालांकि बकाये के कारण एमएसईडीसीएल ने किसी भी ग्राहक की बिजली आपूर्ति को बंद नहीं किया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.